गई जर पिछले वीडियो के अंदर आपने कमाल कर दिया बिकेष्ट आइसक्रीम वाली के अंदर आपने जो लाइक एम था इतना जल्दी पूरा कर दिया कि हम भी तैयार है एक और वीडियो के साथ में तो आज की इस वीडियो के अंदर हम जो है बिल्कुल शुद्ध देसी गी निकालने वाले हैं 100 लीटर दूद्धे जे आगए तो दो फाइदे हों के पहली चीज तो हमें जो है बिल्कुल शुद्ध देसी गी मिल जाएगा और साथ ही साथ हमें यह भी बता पड़ जाएगा कि सो लीटर दूद में से कितना देसी गी निकलता है तो गाई देख देखे और अब हमें जरुरत है 100 लिटर दूद की चले बेस दूदे तो भाइज जैर हम बिल्कुल और गेनिक तरीके से गी निकालेंगे तो जो दूद है वह भी बिल्कुल देसी लेंगे कोईबी मिलावाट नहीं चलो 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 जीए पिस तो तो अगर औ आपने को थोड़ा थोड़ा इखटा करना पड़ेगा पूरे 100 लिटर पूरे गाउं के अंदर जाएंगा और सब जदा सी इकटा करेंगे तो यह कच्छा दूद अब इसको चानना पड़ेगा पहले इखटा कर लेते हैं 100 लिटर बहुत सारी भेसे दूनी पड़ेगी और जो तो गाइस यह पांच किलो और दूद हमें मिल चुका है लेकिन दिक्कत ही है बहस को दूते टाइम मतलब बहस की दुवारी करते टाइम अगर बहस का दिमाग सटका तो इसे टक से लाध मारती और गिरा देती है चलो अबी तो और ओर आई दिने जो आपर बहस से तोड़ी हां कि वीका कहा है यह वाली हाह वारती है हथा वाली यह व्यार खेंशाच के ज्यादा है दूद्र हमारे पास लगबख 700 लक्सम ईंद्र और आ बहस की जभए निकला क्यूकि हुआ है यह कृशो Folge 2 पाउर अ-छाक्ष का इसने प्षर्ड है को निकालने हमारी मत्निय यह ओं है गयाइस यार हम जो है था दूता इसलीय इस्तमाल में ले रहे हैं ऐसा माना जाता है वैसे तो कि जो गाई मे घूट का गी होता है व działार आप लेकं जहादा इस प्राइड निकलता है ये कि कि दूत का जो पनीर होता हुआ जयादा अच्छा माना जाता PLAY Ke तो हम फाइनली दूद से जी हां 100 लिटर दूद से पनीर बनाने की वीडियो अपलोड कर देंगे बना देंगे तो फटावट से लाइक करो और मैं और दूदी कटा करना भी मुझे और दूद आगे एक और चीज़ देखो पार्डा भैस को दूखे लेका रहा है डार्क जोग टर्क जोग कर दूदी जो है इतनी शाम होगी है लेकिन हमने पूरा फुर्स लिटर कर लिया है अब इसे बोल करना होगा और तो कि आई पानी मिला या बदिना मिलावट को अलगी रिखता इतना जाड़ा जाड़ा इतना दूद को चानना इसलिए ज़रूरी होता है आज यह हो गया हमारे पास पूरे 100 लिटर दूद यानि की मिल्क और अब देख्टें कि इतने सारे मिल्क से हम जो है कितना गी निकाल पाते हैं अब हमें सबसे पहले दूद को बॉइल करना होगा बट्टी तेज करो कि अब है कि अब है कि सर्दी का मोसा में और दो गंडे से ज्यादा होगे लिए थन लग रही है तो क्यों न थोड़ा-थोड़ा सा दूद पी लिया जाए यह कॉंट नि करेंगे ठीक है तोड़ा सा डालते है तोड़ा-थोड़ा पीते और दूद पीने का मज़ा भाई इसमें आता है सकोरे में गाइस हमारा जो दूद है भी वह बोईल हो चुका है अब नेश्य स्टेप के अंदर हमें इसे फिर से ठंडा करना होगा यानि कि जितना टाइम जो इसको गरम करने इसके अंदर दूद को डाल देंगे तर फेश सेरिया ज्यादा होने की वज़ा से जल्दी थंडा होगा जैस अब यह मारे दूद कर टेंपरेचर बिल्कुल सई है दही बनाने के लिए तो आप देख सकते हैं कि अगर दूद बिल्कुल प्योर और जरास आपी पानी या कोई भी ची जाअँ नहीं गया तो या इतनी मोटी-मोटी मलाई की परत जम There you can see और इसे बस्फुरी परत देख रहेять यह मलाई की और कितनी मोटी यह मैं को दिखाता हूँ जो तरीका वो थोड़ा साल है को बागी मुलाई देखो गाइस कितनी ज्यादा अब आप देखो यार प्यॉर होती है न चीज़े तो ऐसी मुलाई आती है इतनी जाड़ी तो अब करते दूद का जो टेंपरेचर है वो हलका हलका सा गुनगुना सा है तो अब दही जमाने के ल प्रेचर बिल्कुल सही है अब इसका करेंगे केंवन केंवन क्या होता मैं आपको बताओंगा पहले इनके अंदर जो है पंदूद परते तो गाइस यार कितना गाड़ा दूद है ये सारे दूद को मने मटकों के अंदर भर दिया है अब इनकों अंदर लेके चलते रूम में किसी सेफ जगा पे और बहुत ज्यादा थंड है तो थंड के अंदर इतना अच्छा दही नहीं जमेगा थोड़ा सब मीडियम रूम टेंपरेचर होगा ना अच्छा जमेगा रूम म जब दही जमाने के लिए इसमें हम पुरानी चाज का इस्तमाल करेंगे कई और तरीकों से भी जमाए जा सकते हैं इन चाज सबसे बेस्ट ऑप्शन है इन सभी के अंदर हम थोड़ी थोड़ी सी चाज डाल देंगे जिससे क्या होगा कि दूद जो है वो फट जाएगा और इसके अंदर काफी सूक्षम बैक्टीरिया दोते जो कि वो पता नहीं क्या करते वेक्टीरिया वसको मिला कि दः बन जाते है ठीक है तो इसके बाद में अगला प्रोसेस आएगा तो पहले इन सभी में चाज डालते है कि वैसे तो दही 12 गंटे के अंदर जम जाता है लेकिन अभी सर्दिया है तो हम जो है अठारा गंटे तक इसे ऐसे ही छोड़ देंगे उसके बाद में दही जम जाएगा फिर निकालेंगे गी गूड मानिंग गाइस तो पूरे 18 गंटे हो चुके और हमारा जो दूद है कमने दही बनाया है और मैं आपको कई कवालीटी भी दिखा देता हूं बहुते प्यारा जमाया यह देखो इसके अंदर भी तंड है यह दो दही बहुत ही अच्छे से जम चुका है अब निकालते हैं गी गाइस दही से गी को निकालने के लिए हमें दही को बिलोना पड़ेगा और बिलोने के लिए हमारे पास ये ये है बिलोना मोटा नहीं है गाइस ये देसी जुगाड तो देसी तरीके से ही दही को बिलोएंगे त आप देख सकते हैं कि काफी सिम्पल सी चीज होती है तो यह है बिलोना इसको बोलता है मत्हानी जिससे अपन दही को मत्ते हैं यह है एक इस तील का ड्रम यह इसका जुगाडब दही बिलोने के लिए हमें इसे सेट करना होगा किसी भी मजबूत चीज के साथ में जैसे कि हम य बिर देख सेख जब हैए जेख सेख सेखिया और सब्सक्स ड्रम सेख संब्सक्राइब नहीं देख को अटेर कि मुगां हो चयाकि में गयाए तो ज़तीया हो तो लो में इस इस तरीके खहति की तो भी मैरे देख बाइए टालीक है और पर लस्त को आए शरी जाई है तूसे तो गाइज बिल्कुल वैसे फिलिंग आरे इसे पुराने टाइब में यश्योदा महिया निकाला गरती थी कनया लाल के लिए माख़न वैसे ही कि अब देख सकते हैं कि कितना गाड़ा हमारा दही है पहले इसे शुरुआत में ऐसे ही बिलोना पड़ेगा अमीन मतना पड़ेगा उसके बाद में आवशक्त अनुसार इसमें पानी डालते जाएंगे वैस चलो माख़न निकालते है आज कल तो मशीन से निकाल लिया जाता है एसे में तोड़ी मैनत लगती है लेकिन वह फ्लील भी आता है अगार कि आगार मीन होखे इस अपर अपर आहें ना है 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 तो एक अब ऑधी अमारा ढ़लनाया आप अश्टार्ट हो गया है यह देखो और पानी डालते तोड़ा सा है ज्टाइब नादान भी है यह पर फेक्ट आदमी है तो में ज्यादा पावर लगा देंदगार 100 लिटर है तो टाइम ज्यादा लगए है तो तेज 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 करने लेगा था आप देख सकते हमारी आप यह तूड़ चुका है तो गी निगलेगा ठीक है जलती बाजी वह ज्यादा कि अगई है ऐसी बातनी हमारे गाव में सबके पास होते और यह बहुत पुरा निगालते हैं और बहुत मेहनत लगई शाम तक निगलेगा पूरा गी जैसे केंबर के अंदर मार पास थंड़ा पानी है ठंड़ा पानी डाल तो गच्छा गी आप देख सकते हैं यह रागा इस मखन यह देखो चलो इसे इसके इंदर इखटा करता है कि यह आप देख सकते हैं कि हमने इसके अंदर से मखन को निकाल लिया है और यह तो मैंने ग्लाव स्पेन रखें वरना इसकी जो खुशबू है ना पांस दिन तक मेरे आतों से नहीं जाती चाहे में कितना ही आतों को दोलू बागी आप देख सकते हैं कि यहां पर हमारे पा मखन और यहां पर हमारे पास बिल्कुल ताजा ताजा ठंडी ठंडी चाहँ अभी तो और गी निकलेगा इसमें से तो एक बारी में आप देख सकते हैं कि इतना मखन निकाल लिया है यह देखो यह पूरा मखन है गाइस ओल्मोस्ट इस वाले बेच कंदर से सारा गी निकल चुका है थोड़ा बहुत रहा है लेकिन काफियत तक सारा गी निकल चुका है अगला बेच रिडी करते हैं वाह यार इसके अंदर देखो कि इतना प्यारा गी निकला है यह लाश्ट बेच है गाइस गाइस फाइनली हमने 100 लिटर दूट से मक्खन निकाल लिया है जो हमारा मक्खन बेटा है वह बेटा है कितना 13 kg 500 ग्राम आप देख सकते कि 13 kg 500 ग्राम मक्खन है यह अगर इसका वेट घटा दे तो लगबग 12 kg ताड़े 12 kg मक्खन निकला है 100 लिटर दूट से एक किलो की जो रेट है मक्खन की वह हमारे आप है 600 रुपे केजी यानि कि 600 रुपे केजी मक्खन बिखता है अब चार्च देखते है चार्च हमें मिली है 67 kg यानि कि इसका पगोने का बज़न अटा दे तो 65 kg जो चार्च की रेट है वह है 20 रुपे केजी हमारे आप है 95 तो भाई 7500 का तो मक्खन हो गया और 32 रुपे की चार्च हो गई टोटल हो गए 10700 रुपे तो टोटल हमने 10700 रुपे का प्रोड़क्ट निकाला है 100 लिटर दूद से वैसे तो हम जो है दूद तो फ्री का मिल गया हमें क्योंकि हम तो अपने गरों से आसपास से इखटा कर अब इस में से घी और अगर गी और गनीक हो तो किते रुपे किलो नौ सो रुपे किलो तो गाइज आर और और ऑड़रीजिनल अगर अब टेस्ट करा के लिए अच्छी जगा बेचे तो जो घी है वह विकता है 900 लुपे किलो तो आप देखते हैं कि इस मखषबों से कितना गी निकलता है गी निकालने के लिए गरम करना पड़ेगा- वाउ। है ३ाइस जो खुश्बोख आती है वही जब आती जब गी निकलता है ना अलागी आप झाने परम आयए जब गरम हो रहा इसका और जब प्योर गी निकल जाता है उसका भी इस्तमाल करते हैं सारी चीजे टेश्टी लिपती है गाई ज्यादा आदा अगर के निकालना पड़ेगा गी ज्यादा है तो पहले इस बेच को गी बनाते हैं उसके बाद में इसको भी बनाइगे गाई आप देख सकते हैं गी निकलना इस्टार्ट हो गया है यह देखो यह गी है यह जो यह यह दो आप यह जो आप अब हमें इसे तब तक बोइल करना होगा जब तक कि इसके अंदर जो भी वाटर है और जो भी चाच के रेसिडियूज है वह उड़ना जाए अलग अलग ना हो जाए जब तक हमारा गी रेडी हो रहा है आपके अगर आप इस वीडियो को लाइक कर दोंगर इस वीडियो पे तीन लाइक एम्स का टार्गेट पूरा होता है तो हम जो है आप सब की फेवरेट सबजी पालक पनीर में जो पनीर योज होता है उसे भी देशी शुद्ध तरीके से औरगेनिक वेक अंदर बना के आपको दिखाएंगे और सो किलो दूद से फिर देखेंगे कि कितना पनीर निकलता है अगर तिन लाइक आते तिन लाइक आते काम शिरू करते आओ अगर याइस फाइनली हमारा जोगी है वह तैयार हो चुका है अब इसे अमें चांदना होगा चलो इसे निकालते बंद कर बंद कर बंद कर चलो गाइस इसका वेट करते हैं कि यह कितना है वजन बेड़ता है यह तीन केजी चार सो पचास ग्राम हमें आप गी निकल गया है इसका वेट बाद में निकाल लेंगे और अभी तो हमारे पास दूसरा बेच बाकी है चलो उसे भी गरम करते हैं और उसका भी निकालते है इसमें तोड़ी चार्च भी आगई यह चार्च को निकाल लेते हैं रुको आइस चार्च चार्च और बाकी जो सारी चीजे वह लग चांद लिए हमनी इस तरीके से जो पानी है वो बॉल होके भाब बनके उड़ जाएगा फ्लास्ट में बच जाएगा प्यॉर गी इस बार हमारा की परफेक्टली बनाया है कि इसली बार हमने तोड़ी जल्दी बाजी कर दी यह देखो अब इसे चान लेते हैं तो गाइस यार यह भी हमारे पास निकल गया है गी और यह देखो कितना परफेक्ट गी निकला है इसका तो देशी शुद्दगी इस तरीके का दिखाई देता है यह देखो Epic इसे इसके अंदर कितना वजन बाता है इसके अंदर रुकमेट जाता हूं तो यह निकला है पांच केजी ए सुग्राम जो पहले वाला था जहलका सा जल गया था अगर दोनों को रख देते हैं तो टोटल हो जाता है हमारे पास आठ केजी 750 ग्राम यानि कि इसका केटली का वज़न अटा दे और इसका वज़न अटा दे तो लगबग हमें मिल जाता है अगर आठ केजी गी वह तो हम डंक से नहीं निकाल पाए तो अपन यह समान सकते हैं कि आप आठ केजी शुद्ध गी निकाल सकते हैं बिल्कुल शुद्ध गी की प्राइस बता बगए 900 नो सो रुपे तो नो टे नो टे नो टे बहत्तर तो गई जाए 7200 रुपे का गी अपने अच्छी लगी होगी अच्छी लिगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो एक बार और देख लो ये वाला की अलका सा जल गया था ये देखो गाइस तो आज के लिए हमसा मिलते इसकी नेक्स वीडियो के अंदर तो भई गी दाल बाटी झाल